NAMASKAR, आज मैं आपके साथ SHARE कर रही हूँ kheer sagar की रेसिपी। ये रेसिपी खाने में जितना यमी लगता है, देखने में उतना ही अच्छा। I am sure आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बट इससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पानी को गर्म करने के लिए रख देंगे और पानी को पूरी तरह से उबालना है। तो ये जल्दी उबले तो इसे हम ढक देते हैं ताकि ये जल्दी से उबाल आ जाए और हम फिर आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए फिर हम एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे दूध। दूध को हमें पूरी तरह से इसे भी उबालना है और दूध को जब तक उबालना है तब तक दूध आधी ना हो जाए। तो देखिए पानी भी अच्छी तरह से उबल चुका है। अब हम एक डो तैयार करेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे महीन वाली सूजी और उसे एक छन्नी की हेल्प से हम छान लेंगे। ये बहुत ही बहुत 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 अच्छी रेसिपी है। ये आपके घर आए मेहमान को भी बहुत पसंद आएगी। अब मैंने इसे छान लिया है। अब मैं इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी और जो कि है ड्राई फ्रूट्स। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स और उसके साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ इलायची। और इस सारे चीज़ को मैं मिलाने के बाद मैं इसका एक सख्त डो तैयार कर लूँगी। तो पानी गर्म है और गर्म पानी के साथ ही हम इसे आटा को गूँथ लेंगे। और आप इसे पानी को ठंडा होने मत दीजिएगा, ये पानी गर्म ही रहेगा और उसी से हमें इसे आटे के रूप में गूँथना है और इसे पूरे तरह से फेंटना भी है क्योंकि हम इसे रेस्ट नहीं देंगे। अगर आप इसे रेस्ट दीजिएगा तो ये और कड़ा हो जाएगा, तो हम इसे रेस्ट नहीं देंगे। अब हम फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर खोया लिए हैं और इसे हम निकाल लेते हैं। ये खोया मैंने घर में ही तैयार किया है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट्स और साथ में ही शुगर, और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख लेते हैं और डो को लेके आएंगे और डो में इसे हम एक पेड़े के रूप में तैयार करेंगे। तो आप जिस आकार का बनाना चाहते हैं आप उस आकार का बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ी छोटी-छोटी लोई बनाऊंगी, तो मैं उसी के हिसाब से पेड़े ली हूँ और इसे बेलना से नहीं हाथों से गोल गोल राउंड में शेप करना है। अब फिर हम इसमें ऐड कर देंगे मावे वाले फील्स को।
और इसे हम कवर कर लेंगे और इसे पूरी चिकनी तरह से ही कवर करेंगे। अब आप मेरे चैनल पर आ ही गए हो तो मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करके जाइए। और मुझे पता है कि आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो आप इसे LIKE तो ज़रूर करेंगे। इस तरह से हम सारे डो तैयार कर लेते हैं और यहाँ पर दूध भी उबल चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे और सारे इंग्रेडिएंट्स को। तो हम इसमें ऐड कर लेंगे इलायची पाउडर, साथ में ही हम ऐड कर लेंगे ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से शुगर। शुगर, इलायची पाउडर इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ ताकि वो इसमें एब्जॉर्ब हो सके और ड्राई फ्रूट्स भी। तो ये अब अच्छी तरह से हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बॉल्स को और हम इसे कुछ देर के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। कुछ देर के बाद हम इसे नीचे से चलाएंगे ताकि ये फटे ना। और इसे हमें कुक कब तक करना है, तो इसे हमें कुक करना है जब तक ये बॉल्स ऊपर ना आ जाए। तो इसे धीरे धीरे चलाते भी रहेंगे और थोड़ी देर तक छोड़ भी देंगे। तो कुछ देर बाद देखिए ये बॉल्स धीरे धीरे ऊपर आ रहे हैं। अब ये बॉल्स पूरी तरह से ऊपर आ चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो आपको दिखाते हैं ये कितनी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रहने देंगे। तो देखिए ये पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे एक बार और फिर से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। और हम ऊपर से और भी दूध इसमें ऐड कर देंगे और इसे गार्निशिंग करेंगे पिस्ता के साथ। तो आप इसे एक बार तो ज़रूर अपने घर पे बनाना चाहोगे, मुझे यकीन है। तो आप इसके इंग्रेडिएंट्स को भी नोट कर लीजिए, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के एंड में लिख चुकी हूँ। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो एक LIKE तो बनता है और, और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में, ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा सके।
और सबसे ख़ास इम्पोर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं फर्स्ट बार तो मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग और कम बजट में बनने वाली रेसिपी हमेशा लाते रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।